सात आसमानों के पार, आठवें आसमान पर जहां जाकर चांद रुक जाता है, सूरज की रोशनी पर टूटे सपनों के किरचे चमकते हैं, दिन और रात की परिभाषाएं रद्द हो जाती हैं कि आत्महत्या ऊपर उठती दुनिया की सबसे आखिरी मंजिल है, प्यार के भी बात किया जाने वाला सबसे तिलिस्मी काम। कोई है जिसके पास सब कुछ है, सुबह है उम्मीद से जगमगाई हुई, शाम है चांदनी की परत लिए हुए, वह खुद है मैं से हम होकर नूर बरसाता खल्क पर, और फिर जब उसकी उम्मीद से जगर मगर सुबह को खींचकर उसके शाम के चांदनी की परत को उतार कर और उसके मैं से हम हुए अस्तित्व को निथार कर कोई और अपनी सुबह शाम और खुद को रचता है, तो जानिए कि प्यार के भी बात किया जाने वाला सबसे तिलिस्मी काम है आत्महत्या। मेरे दोस्त, बेशक आपने प्यार किया होगा और प्यार के गहनतम क्षण के बाद आप मृतप्राय हुए होंगे, लगा होगा यही तो जीवन है कि जीवन और मृत्यु के इतने करीब आकर भी आप मरे नहीं, क्योंकि मरना सबके बस की बात नहीं। यह गले में सुई चुभाकर थूक के साथ क्रोध घोंटने की तमीज है, मरना प्यार से भी आगे की चीज है। मुझे कुछ आत्महंताओं का पता चाहिए, मैं उनसे मिलना चाहता हूं, शायद उन्हें जोड़कर कोई कविता बनाऊं या फिर आत्महत्या की भूमिका। मैं उनके मरने से ठीक पहले की बात जानना चाहता हूं। यह भी जानना है कि इरादों की यह पेंग कहां से भरी थी तुमने। क्या किसी बदबूदार सफेद पोश की कार का धुआं तुम्हारे सपनों पर पेशाब कर गया था और तुम कुछ कुछ नहीं कर सके? क्या तुम्हें ऐसा लग रहा था कि गांव के खेत में खुल रही फैक्ट्री का काला पानी तुम्हारे बेटे की आंतें निचोड़ लेगा और तुम कुछ नहीं कर सकते? या ऐसा कि तुम्हारी बंद हुई फेलोशिप किसी के सूट में सोने के तारों से नाम लिखवाने की बदबूदार सोच है और तुम कुछ नहीं कर सकते? मैं कुछ आत्महंताओं से मिलना चाहता हूं। आप मेरे भीतर का शोर दबा दें, आप मेरी सारी कविताएं फूंक दें, आप मुझसे स्तुति गान लिखवा लें, मगर मुझे उन आत्महंताओं का पता दे दें जिनके पास प्यार करने का भी विकल्प था और उन्होंने उसे नहीं चुना। वह चढ़ गए उस आखिरी मंजिल जहां जाकर चांद रुक जाता है, सूरज की रोशनी पर टूटे सपनों के किरचे चमकते हैं, दिन और रात की परिभाषाएं रद्द हो जाती हैं और रची जाती है प्यार के भी बाद के तिलिस्म की भूमिका सात आसमानों के पार आठवें आसमान पर।